बयान चौबीस। रात भर जगन्नाथ ज्योतिषी रमल फेंकने और विचार करने में लगे रहे। कुंवर वीरेंद्र सिंह, तेज सिंह और देवी सिंह भी रात भर पास ही बैठे रहे। सब बातों को देखभाल कर ज्योतिष जी ने कहा, रमल से मालूम होता है कि इस तिलिस्मी को तोड़ने की तरकीब एक पत्थर पर खुदी हुई है और वो पत्थर भी इसी खंडर में किसी जगह पड़ा हुआ है। उसको तलाश करके निकालना चाहिए, तब सब पता चलेगा। स्नान पूजा से छुट्टी पा कुछ खा पी कर तिलिस्मी में घूमना चाहिए। ज़रूर उस पत्थर का भी पता लगेगा। सब कामों से छुट्टी पाकर दोपहर को सब लोग खंडर में घूमे। देखते भालते उसी चबूतरे के पास पहुँचे जिस पर पत्थर का आदमी सोया हुआ था और जिसे देवी सिंह ने धोल बजाई थी। उस आदमी को फिर उसी तरह सोता पाया। ज्योतिष जी ने तेज सिंह से कहा, ये देखो ईंटों का ढेर लगा हुआ है। शायद इसे चपला ने इकट्ठा किया हो और उसके ऊपर चढ़कर इस आदमी को देखा हो। तुम भी इस पर चढ़ के खूब गौर से देखो तो सही किताब में जो इसके हाथ में है, क्या लिखा है। तेज सिंह ने ऐसा ही किया और उस ईंट के ढेर पर चढ़कर देखा। उस किताब में लिखा था, आठ पहल, पाँच अंक, छह हाथ, तीन उंगल, जमा पूंजी शून्य जोड़, ठीक माप तोड़। तेज सिंह ने ज्योतिष जी को समझाया कि इस पत्थर की किताब में ऐसा लिखा है, मगर इसका मतलब क्या है, कुछ समझ में नहीं आता। ज्योतिष जी ने कहा, मतलब भी मामूली हो जाएगा, तुम एक कागज़ पर इसकी नकल उतार लो। तेज सिंह ने अपने बटुए में से कागज़, कलम, दवात निकाल उस पत्थर की किताब में जो लिखा था उसकी नकल उतार ली। ज्योतिष जी ने कहा, अब घूमकर देखना चाहिए कि इस मकान में कहीं आठ पहल का कोई खंभा या चबूतरा किसी जगह पर है या नहीं। सब कोई उस खंडर में घूम घूम कर आठ पहल का खंभा या चबूतरा तलाश करने लगे। घूमते घूमते उस दालान में पहुँचे जहाँ तहखाना था। एक सिरा कमंद का तहखाने की किवाड़ के साथ और दूसरा जिस खंभे के साथ बंधा हुआ था, उसी खंभे को आठ पहल का पाया। उस खंभे के ऊपर कोई छत न थी। ज्योतिष जी ने कहा, इसकी लंबाई हाथ से नापनी चाहिए। तेज सिंह ने नापा, छह हाथ, सात उंगल। देवी सिंह ने नापा, छह हाथ, पाँच उंगल हुआ। बाद में ज्योतिष जी ने नापा, छह हाथ, दस उंगल पाया। सबके बाद कुंवर वीरेंद्र सिंह ने नापा, छह हाथ, तीन उंगल हुआ। ज्योतिष जी ने खुश होकर कहा, बस यही खंबा है, इसी का पता इस किताब में लिखा है। इसी के नीचे जमा पूंजी, यानी पत्थर जिसमें तिलिस्मी तोड़ने की तरकीब लिखी हुई है, गड़ा है। ये भी मालूम हो गया कि ये तिलिस्मी कुमार के हाथ से ही टूटेगा, क्योंकि उस किताब में जिसकी नकल कर लाए हैं, उसका नाप छह हाथ तीन उंगल लिखा है, जो कुमार ही के हाथ से हुआ। इससे मालूम होता है कि ये तिलिस्मी कुमार ही के हाथ से फतेह भी होगा। अब इस कमंद को खोल डालना चाहिए जो इस खंभे और किवाड़ के पल्ले से बंधी हुई है। तेज सिंह ने कमंद खोलकर अलग किया। ज्योतिष जी ने तेज सिंह की तरफ़ देखकर कहा, सब बातें तो मिल गई। आठ पहल भी हुआ और नाप से छह हाथ तीन उंगल भी हैं। अब ये देखिए, इस तरफ़ पाँच का अंक भी दिखाई देता है। बाकी रह गया ठीक नाप तोड़। सुकुमार के हाथ से इसका नाप भी ठीक हुआ। अब यही इसको तोड़ें।
कुंवर वीरेंद्र सिंह ने उसी जगह से एक बड़ा भारी पत्थर, जो कि चूने का ढेका था, उसे लिया, जिसका मसाला सख्त और मज़बूत था। इसी ढोंके को ऊँचा करके ज़ोर से उस खंभे पर मारा, जिससे वो खंभा हिल उठा। दो तीन दफ़ा में बिल्कुल कमज़ोर हो गया। तब कुमार ने बगल में लगाकर ज़ोर दिया और ज़मीन से हिला डाला। खंभा उखड़ने पर उसके नीचे से एक लोहे का संदूक निकला, जिसमें ताला लगा हुआ था। बड़ी मुश्किल से इसका भी ताला तोड़ा। भीतर एक और संदूक निकला, उसका भी ताला तोड़ा, और एक संदूक निकला। इसी तरह दर्जे बदर्जे सात संदूक उसमें से निकले। सातवें संदूक में एक पत्थर निकला, जिस पर कुछ लिखा हुआ था। कुमार ने उसे निकाल लिया और पढ़ा। उसमें ये लिखा हुआ था, संभाल के काम करना, तिलिस्मी तोड़ने में जल्दी मत करना। अगर तुम्हारा नाम वीरेंद्र सिंह है तो ये दौलत तुम्हारे लिए है। बगुले के मुँह की तरफ़ ज़मीन पर जो पत्थर संगे मरमर का जड़ा है, वो पत्थर नहीं, मसाला जमाया हुआ है। उसको उखाड़ कर सिरके में खूब महिल पीस कर बगुले के सारे अंग पर लेप कर दो। दो घंटे में बिल्कुल गल कर बह जाएगा। उसके नीचे जो कुछ तार, चरखे, पहिए, पुर्जे हों, सब तोड़ डालो। नीचे एक कोठरी मिलेगी, जिसमें बगुले के बिगड़ जाने से बिल्कुल उजाला हो गया होगा। उस कोठरी से एक रास्ता नीचे उस कुएँ की तरफ़ गया है, जो पूरब वाले दालान में है। वहाँ भी मसाले से बना हुआ एक बूढ़ा आदमी हाथ में किताब लिए दिखाई देगा। उसके हाथ से किताब ले लो, मगर एकाएक मत छीनना, नहीं तो धोखा हो जाएगा। पहले उसका दाहिना बाहु पकड़ो, वो मुँह खोल देगा। उसका मुँह कपूर से भर दो, थोड़ी ही देर में वो भी गल के बह जाएगा। तब किताब ले लो, उसके सब पन्ने भोजपत्र के बने होंगे। जो कुछ उसमें लिखा है, वैसा करो। विक्रम। कुमार ने पढ़ा, सभी ने सुना। घंटे भर तक तो सिवाय तिलिस्मी बनाने वाले की तारीफ़ के किसी की ज़ुबान से दूसरी बात न निकली। बाद इसके ये राय ठहरी कि अब दिन भी थोड़ा रह गया है, डेरे में चलकर आराम करना चाहिए। कल सवेरे ही कुल कामों से छुट्टी पाकर तिलिस्मी की तरफ़ झुकें। ये खबर चारों तरफ़ मशहूर हो गई कि चुनारगढ़ के इलाके में कोई तिलिस्म है, जिसमें कुमारी Chandrakanta और चपला फंस गई हैं। उनको छोड़ने और तिलिस्म तोड़ने के लिए कुंवर वीरेंद्र सिंह ने मय फौज के उस जगह डेरा डाला है। तिलिस्म किसको कहते हैं? वो क्या चीज़ है? उसमें आदमी कैसे फंसता है? इत्यादि बातों को जानने और देखने के लिए दूर दूर से बहुत से आदमी उस जगह इकट्ठा हुए, जहाँ कुमार का लश्कर उतरा हुआ था। मगर खौफ के मारे खंडर के अंदर कोई पैर नहीं रखता था, बाहर से ही देखते थे। कुमार के लश्कर वालों ने घूमते फिरते कई नकाबपोश सवारों को भी देखा, जिनकी खबर उन लोगों ने कुमार तक पहुंचाई। पंडित बद्रीनाथ, अहमद और नजीम को साथ लेकर महाराज शिवदत्त को छुड़ाने गए थे।
तहखाने में शेर के मुँह से ज़ुबान खींची, किवाड़ खोलना चाहा मगर न खुला, क्योंकि यहाँ तेज सिंह ने दोहरा ताला लगा दिया है। जब कोई काम न निकला, तब वहाँ से लौटकर विजयगढ़ गए। अय्यारी की फ़िक्र में थे कि कुंवर वीरेंद्र सिंह की ये खबर इन्होंने भी सुनी। लौटकर इसी जगह पहुँचे। पन्नालाल, रामनारायण और चुन्नीलाल भी उसी ठिकाने पर जमा हुए और इन सभी में ये राय होने लगी कि किसी तरह इस तिलिस्मी को तोड़ने में बाधा डालनी चाहिए। इसी फिक्र में ये लोग भेष बदलकर इधर उधर तथा लश्कर में घूमने लगे।